नमस्कार। मेरा एक मित्र है जिसका नाम जय है। वो सामान्यतः स्कूल के बाहर बैठा रहता था और एक दिन वह काफ़ी उदास लग रहा था, जिससे मैंने उससे पूछा कि निराश हो मित्र? तब उसने मुझसे बताया कि उसकी परीक्षा ठीक नहीं गई, इसलिए वह निराश है। तब मैंने उसे समझाया कि इस भटकाव भरी दुनिया में पढ़ाई में ध्यान न लगना एक सामान्य बात है और जिस कारण इसका सीधा असर आपकी परीक्षा पर और आपके मार्क्स पर पड़ता है। यह एक सामान्य बात है। फिर उसने मुझसे इसका उपाय जानना चाहा। तब मैंने उसे एक उपाय बताया जो कि मैं आज आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। उपाय है सी सी पी, जिसमें सी का अर्थ है कंट्रोल अर्थात नियंत्रण, जिसमें अन्य सी का अर्थ है कामनेस कामनेस अर्थात शांति, और पी का अर्थ है प्रोडक्टिविटी अर्थात उत्पादकता। अब हम एक एक करके सभी को समझने का प्रयास करें। सर्वप्रथम नियंत्रण। हमें नियंत्रण रखना है अपने विचारों पर। हमें अपने विचारों को नियंत्रित करना है। जैसे कि सामान्य तौर पर एक फैक्ट्री में यदि हमें किसी भी वस्तु का उत्पादन करना है तो हमें सर्वप्रथम उस फैक्ट्री में लगी मशीनों को निर्देशित करना होता है कि हमें इस चीज़ का उत्पादन करना है। सामान्यतः उसी प्रकार इंसानी दिमाग में भी ऐसा ही होता है। सर्वप्रथम हमें हमें दिमाग को निर्देशित करना होता है, हमें अपने दिमाग से क्या चाहिए। जिस प्रकार हम पढ़ने बैठते हैं तब हम सीधे किताब उठा कर न पढ़ने बैठे, सर्वप्रथम पढ़ने बैठें, अपने विचारों को नियंत्रित करें और हमें अपने पढ़ाई के बारे में, हमें क्या पढ़ना है, जिस टॉपिक से संबंधित हमें पढ़ाई करनी है उसके बारे में सोचें तथा अपने दिमाग को निर्देश दें कि इससे इस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं और हमें इस प्रकार की जानकारी इस टॉपिक से चाहिए और उसे हमें हमारे दिमाग में निर्देशित किया जाना चाहिए कि इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और हमें इस प्रकार की जवाब याद करना है, जिससे आपको ज़रूरी जानकारी सीधे याद करने में आसानी होगी। दूसरा जो मुख्य बिंदु आता है वह आता है शांति का। शांति से यहाँ मेरा अर्थ है आपको अपने मन को स्थिरता प्रदान करनी होगी। शांति से मेरा तात्पर्य है वह है तेजित अवस्था से बाहर आना और अपने मन को स्थिरता प्रदान करना। जब आप अब पढ़ाई करने बैठें तो आपको आपके मन की उत्तेजित अवस्था से बाहर आना होगा तथा अपने मन को स्थिरता प्रदान करनी होगी। हालांकि ये है बहुत सामान्य, पर किया कैसे जाए, इसके लिए आपको बहुत ही आसान सी प्रक्रिया है जो करनी होगी, जिसमें आपको गहरी सांस लेनी होगी तथा अपने सांस लेने पर ध्यान देना होगा। जब ये आप पाँच से छः बार करेंगे तब आपको एहसास होगा कि आपका मन शांत और स्थिर हो चुका है, जिसके पश्चात आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे सकते हैं। नियंत्रण और शांति अर्थात मन की स्थिरता, यह दोनों प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए। अर्थात जब आप अपने विचारों को नियंत्रित करने का प्रयास करेंगे तब आप पाएंगे कि आपका मन धीरे धीरे शांत और स्थिर होने की ओर अग्रसर है। अर्थात जब आप अपने मन को स्थिर करने का प्रयास करेंगे तब आप पाएंगे कि आपको अपने आप अपने विचारों पर भी नियंत्रण हो रहा है।
तीसरा बिंदु है उत्पादकता। उत्पादकता उत्पादकता से यहाँ मेरा तात्पर्य है, आपको आपके जीवन में सीमित संसाधन प्रदान किए जाते हैं और उन सीमित संसाधनों का आपको इष्टतम प्रयोग करते हुए आपको अधिकतम उत्पादन प्राप्त करना होता है। यदि आप अपनी प्रगति का आलेख सदा ऊपर की ओर चाहते हैं तो आपको अपने जीवन में अधिक से अधिक उत्पादक बनना होगा। जैसे फैक्ट्री के केस में कच्चे माल से अधिकतम उत्पादन चाहते हैं, ठीक उसी प्रकार इन मनुष्य को अपने समय का महत्वपूर्ण संसाधन का इष्टतम प्रयोग करते हुए उसे महत्वपूर्ण कार्य में परिवर्तित करना होगा। नियंत्रण, शांति और उत्पादकता तीनों आपस में प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं। जैसा कि मैंने बताया है कि नियंत्रण और शांति आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक उसी प्रकार उत्पादकता भी प्रत्यक्ष रूप से जुड़ा हुआ है। यदि आप अपने मन को नियंत्रित कर शांति से अपना कार्य करेंगे तब आप अधिक से अधिक उत्पादक बन पाएँगे। परंतु प्रश्न उठता है कि यह सब किया कैसे जाए। वास्तविकता में इसके लिए आपको एक सरल सी प्रक्रिया का पालन करना होगा। आपको अपनी पढ़ाई करते समय अपने सामने सीसीपी लिखना होगा। जब भी आपका मन भटके आपको सीसीपी पे नज़र दौड़ाना है तथा अपने मन को नियंत्रण करने की कोशिश करना है तथा अपने संसाधनों का अर्थात अपने समय का इष्टतम उपयोग कर अधिक उत्पादन करना होगा। इसका अर्थ यह है कि जब भी आप सीसीपी पे नज़र दौड़ाएँगे तब आपके दिमाग में एक निर्देश जाएगा तथा आपका दिमाग अपने आप अपने विचारों को नियंत्रित करने लगेगा तथा मन शांत होने लगेगा, इससे आप अपने समय का अधिक से अधिक उपयोग कर पाएँ। इसलिए आपको अपने सामने सीसीपी लिखना होगा तथा यह निर्देश जब भी आपका पढ़ाई करते समय मन भटके, आपको यह निर्देश आपके दिमाग को देना होगा कि विचारों पर नियंत्रण, मन में स्थिरता और उत्पादक बनने, यह अर्थात सीसीपी अर्थात यह आपको दोहराना होगा। इससे निश्चित ही आपको फायदा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें तथा अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को इस चीज़ का लाभ मिल सके। और धन्यवाद धन्यवाद।